नींबू का ज़्यादा इस्तेमाल करने से क्या होता है? नींबू के पानी से नहाने से क्या होगा? नींबू से जुड़े हुए साइड इफ़ेक्ट्स जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें, क्योंकि दोस्तों हम आपको हर बार एक ही बात बोलते हैं कि अधूरी जानकारी घातक साबित हो सकती है। अगर आप हमारे चैनल desi nuskhe पर नए हैं और ऐसे खुद से जुड़े हुए नुस्खों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारे द्वारा पोस्ट की जाने वाली हर एक नई ताज़ी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द ही आप तक पहुँच सके। तो आइए दोस्तों कर लेते हैं शुरुआत पहले नुस्खे के साथ। पानी में नींबू मिलाकर पीने से क्या होता है? दोस्तों अगर आपकी स्किन ऑयली है और आप इससे परेशान हैं तो नहाने के पानी में कुछ बूंदे नींबू का रस डालकर नहाएं। ऐसा लगातार करने से आपको करीब एक ही हफ्ते में अच्छे नतीजे मिलने शुरू हो जाएंगे। नींबू वाले पानी से नहाने से आपको दिन भर ताजगी महसूस होती रहेगी और शरीर से पसीने की बदबू भी महसूस नहीं होगी। लगातार ऐसा करने से शरीर पर पड़े दाग धब्बे भी दूर हो जाते हैं और इससे शरीर पर पड़ी झुर्रियां भी कम होने लगती हैं, जिससे कि आपकी बढ़ती उम्र का पता नहीं लगता। अगले नुस्खे में हम बात करेंगे बुखार में नींबू खाने से क्या होता है। दोस्तों नींबू ठंड, बुखार या फ्लू से पीड़ित व्यक्ति का इलाज करने में भी काफ़ी फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि इससे हमारे शरीर से पसीना बाहर निकलता है, जिसके कारण हमारा बुखार पसीने के जरिए बाहर निकल जाता है। रक्त शोधक होने के कारण यह मलेरिया और हैजा जैसी बीमारियों के लिए भी मददगार साबित होता है। इसके अलावा हमारे कोहनी पर जैसे कालापन आ जाता है उस पर नींबू रगड़ लेना चाहिए। इसके लिए ये काफी फायदेमंद साबित होगा। पेट में गैस या अपच जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए भी नींबू का पानी फायदेमंद साबित होता है। अगले नुस्खे में हम बात करेंगे गर्म पानी में नींबू का रस और शहद मिलाकर पीने से क्या होता है। आइए जान लें दोस्तों इसका क्या फायदा होगा। दोस्तों गर्म पानी में नींबू का रस मिलाकर पीने से पित्त और पेट की एसिड जैसी समस्याओं से तुरंत ही छुटकारा मिलता है। इससे आपको खाए हुए भोजन को पचाने में भी काफी आसानी होगी। नींबू और शहद को गर्म पानी में मिलाकर पीने से मल त्याग बेहतर होता है और साथ ही में पेट में होने वाला मोटापा और सूजन भी कम हो जाती है। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे खाने से पेट में जहर बन जाता है? दोस्तों माहिरों के द्वारा नींबू के साथ दही खाना सही नहीं माना जाता। इससे सर्दी जुकाम या फिर पेट में एलर्जी भी हो सकती है। सिर्फ दही ही नहीं दोस्तों, सभी तरह के डायरी वाले जो प्रोडक्ट्स दही के साथ हम खा लेते हैं, ये सब हमारे लिए घातक साबित होते हैं। वहीं अगर बात की जाए फलों की, तो पपीता के साथ दही या नींबू का सेवन नहीं करना चाहिए और दूध के साथ तो कभी भी भूल कर भी नींबू और खट्टी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। आगे हम बात करेंगे मुंह में छाले होने पर नींबू का सेवन करने से क्या होता है। दोस्तों, मुंह में अगर छाले हों तो नींबू पानी का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे मुंह में छाले और भी बढ़ जाते हैं। इसके अलावा सीने में जलन होने लगती है। इसीलिए जब भी हमारे मुंह में छाले हों तो हमें कभी भी नींबू का सेवन नहीं करना चाहिए। तो ये तो थी दोस्तों नींबू के साथ जुड़ी हुई कुछ अहम और ज़रूरी बातें जो आपके लिए जानना बेहद ही ज़रूरी है। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। और comment करके आप भी ये बता सकते हैं कि आपको कौन से विषय के बारे में जानकारी चाहिए, हम आपको उसी विषय पर जानकारी बता देंगे। तो मिलते हैं दोस्तों एक और नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, take care.